दोस्तों, आज मैं आपको Adolescence शब्द का मतलब और उदाहरण बताने जा रही हूँ। Adolescence का अर्थ किशोरावस्था होता है। किशोरावस्था वह अवस्था है जब एक बच्चा शारीरिक और मानसिक रूप से वयस्क बनने की प्रक्रिया में होता है। यह समय होता है जब बच्चों में शारीरिक परिवर्तन होते हैं, जैसे लंबाई बढ़ना और आवाज बदलना। यह वह समय भी होता है जब व्यक्ति मानसिक और भावनात्मक रूप से अपने विचारों और भावनाओं को विकसित करता है। आइए उदाहरण से समझते हैं। Adolescence is a critical period for personal growth and development. किशोरावस्था व्यक्तिगत विकास और प्रगति के लिए एक महत्वपूर्ण समय होता है। दोस्तों, ऐसे शब्दों का मतलब जानने के लिए नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। ऐसे और भी शब्दों के अर्थ जानने के लिए प्लेलिस्ट पर क्लिक करें।